नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Dhoop Dhunuchi Aarti में। दोस्तों आज जो है मैं शिव दशांग धूप के बारे में बताने वाला हूँ। शिव दशांग धूप अर्थात जो है जिस धूप के माध्यम से आप हर सोमवार भी बाबा को धूप कर सकते हैं, धूप निवेदन कर सकते हैं और उसके साथ साथ जो हर महीने की शिवरात्रि आते उस समय भी कर सकते हैं और महाशिवरात्रि में तो आप कर ही सकते हैं। तो इनमें जो है आपको पीले लाल यानी कि पीत शाल रस जो है, धुना जो होता है, जो पीले वाले जो धुना होते हैं वो आपको लेना ही है। धुना और गुग्गुल असल में जो होता है ये कॉमन होता है। धुना, गुग्गुल और घृत, ये तीन चीज़ें जो है ये कॉमन रूप से आपको लेना ही है। आप कोई भी धूप कर रहे हैं ये रहेगा ही, आप देखिएगा हर धूप में ये तीन चीज़ें जो है वो कॉमन रूप से रहता ही है। पीले वाले राल हमेशा जो है, तो पीले वाले राल यानी कि धुना जो है प्रीत शाल रस जिसे कहा जाता है। असल में कई लोग कहते हैं कि इसे साल रस क्यों कहा जाता है, असल में ये साल जो वृक्ष होता है, साल वृक्ष के गोंद होते हैं, इसीलिए जो है इसे पीत साल। बहुत सारे प्रकार के गोंद मिलते हैं, भूरे रंग के मिलते हैं, काले रंग के मिलते हैं, पर उत्कृष्ट जो होता है वो ये पीले वाले होते हैं। ये उसी से जो है पूजा की धुना यानी कि पीले राल जो है वो इस्तेमाल किए जाते हैं। तो पीले वाले राल, उसके साथ गुग्गुल, अगरू, श्वेत चंदन, उशीर, जटामांसी, सूखे हुए बेलफल। अगर सूखे, बहुत सारे लोग कहते हैं कि सूखे हुए बेलफल हमें नहीं मिलता है, सूखे हुए नारियल का भी आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको बेलफल नहीं मिल रहा है तो सूखे हुए, एक भाई ने शायद राजस्थान से मुझे कहा था कि दादा हमारे यहाँ पर तो बेलफल नहीं मिलता है, तो आपके वहाँ पर तो सूखे नारियल अवश्य मिल जाते हैं। और मैंने राजस्थान में देखा भी है कि सूखे नारियल बहुत मात्रा में मिलता है, पूजा आदि ऐसे कार्य में तो सूखे नारियल बहुत इस्तेमाल होता है, तो आप सूखे नारियल का इस्तेमाल कर सकते, कोई समस्या नहीं है। सूखे नारियल को भी श्रीफल कहा जाता है, बेल को भी श्रीफल कहा जाता है। तो सूखे बेलफल या फिर सूखे नारियल जो है वो आपको लेना है। घृत आपको लेना है। कपूर, भीमसेनी कपूर जो है वो आपको लेना है। भीमसेनी कपूर ही जो होता है ना वो सुगंधित कपूर होता है, जो धूप के कपूर। वैसे तो कपूर के और भी कई सारे हैं, पर अभी उत्कृष्ट तौर पर जो कपूर मिलते हैं एकदम शुद्ध प्रकार के, वो केवल मात्र भीमसेनी कपूर ही होता है। उसे जो है वैद्यों का कपूर भी कहा जाता है। मतलब जो आयुर्वेदिक जो उपचार आदि होते हैं ना, आयुर्वेदिक किसी भी प्रकार की कोई चिकित्सा आदि, उसमें भी जो है ये भीमसेनी कपूर का इस्तेमाल किया जाता है। तो भीमसेनी कपूर लेना है आपको, और कमल के बीज, कमल गट्टे के जो बीज है वो आपको लेना है।
तो धुना आपको लेना है, गुग्गुल लेना है, आपको अगुरु लेना है, श्वेत चंदन लेना है, उशीर लेना है, जटामांसी लेना है, सूखे बेलफल या फिर सूखे नारियल आपको लेना है, घृत आपको लेना है, कपूर आपको लेना है और कमल के बीज लेना है। इसमें अगर आप जो है शहद इस्तेमाल करना चाहें तो भी आप कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है उसमें दोस्तों। तो इस प्रकार से जो है आपको शिव दशांग धूप जो है वो प्रस्तुत कर लेना है और बाबा को जो है आप हर सोमवार दे सकते हैं। अगर आपके घर में मान लीजिए कि बाबा नर्मदेश्वर रूप में जो है आपने अपने घर में जो है बाबा की प्रतिष्ठा की है और नित्य प्रतिदिन उनके पूजन करते हैं, तो ये दशांग धूप आप जो है नित्य प्रतिदिन भी बाबा को निवेदन कर सकते हैं। या फिर जो लोग केवल सोमवार विशेष पूजन आदि करते हैं या फिर हर महीने की शिवरात्रि में करते हैं या फिर सावन या फिर ये जो हमारे महाशिवरात्रि है उस समय बाबा के पूजन करते हैं विशेष रूप से, तो ये शिव दशांग रूप जो है वो अवश्य इस्तेमाल करें। ये जो है बहुत ही अच्छा होता है। देवी के जैसे कि दशांग धूप दिए जाते हैं, हर पूजा में ही दशांग धूप, षोडशांग धूप जो है इन्हें शुभ माना जाता है। तो शिव पूजन में भी ये दशांग धूप बहुत ही शुभ होता है। धूप निवेदन में, Dhunuchi Dhoop में जो है आप इन दशांग धूप को प्रज्वलित करके, धूपाग्नि प्रज्वलित करके जो है इन दशांग धूप सामग्री से जो है बाबा को धूप करिएगा। ये देखिएगा आपके वातावरण को भी एक अलग जो है आध्यात्मिकता मिलेगा, आध्यात्ममय हो जाता है। धूप की सुगंध आदि से ना, उसकी ज्योति से, उसकी सुगंध से एक आध्यात्ममय हो जाता है वातावरण जो है, और साथ में आपकी पूजा के प्रति भी एकाग्रता बढ़ेगा और मन जो है ना एक अलग जगह पर चला जाता है। तो इसलिए दशांग धूप आदि से आप जो है बाबा के धूप अवश्य करने की कोशिश करिए इस महाशिवरात्रि में। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।